Welcome to study with Yashika. I hope you all are doing well. So guys, जैसा कि आप सभी को पता है DSSB junior clerk का एग्ज़ाम जो है नाइन्थ ऑफ नवंबर से स्टार्ट है। तो इसका जो एडमिट कार्ड है साइट पर आ चुका है। इसके अलावा आपने जो ईमेल आईडी फिल की होगी उस आईडी पर भी आपका जो है एडमिट कार्ड रिसीव हो चुका है। आप डायरेक्ट ईमेल आईडी अपनी चेक कीजिए, जीमेल पर जो है एडमिट कार्ड आ चुका है। अगर आपकी जीमेल आईडी करेक्ट नहीं है तो उस केस में आपको अवेलेबल नहीं होगा वहाँ पर। सो आप साइट से डाउनलोड कर सकते हैं DSSB की। ओके गाइज़, सो कुछ इंस्ट्रक्शंस थी वो एग्ज़ाम से पहले ज़रूर देख के जाइएगा ताकि आपको जो है कोई प्रॉब्लम ना हो मेन टाइम पर। सो, कुछ इंस्ट्रक्शंस जो हैं covid 19 से रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस हैं एंड Dress Code से रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस हैं। सो उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। एंड अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, नए हैं, तो इसी तरह की अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो गाइज़, जैसा कि एडमिट कार्ड पर फ़ोटोग्राफ आपने अपलोड किया होगा फॉर्म फिल करते टाइम, सो वही फ़ोटोग्राफ आप जो है एग्ज़ाम टाइम पर साथ लेकर के जाएं ताकि उसके अंदर जो है सेम मैच हो पाए, कुछ प्रॉब्लम ना आए उसके अंदर। एंड उसके साथ आपको अपना जो है कोई आईडी प्रूफ जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड ये लेकर के जाना होगा। एंड फर्स्ट पेज की कॉपी एडमिट कार्ड की ज़रूर लेकर के जानी है। एंड उसके अंदर जो थर्ड पेज है उसके अंदर जो है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है, तो उसको भी आपको फिल करके साथ लेकर के जाना मैंडेटरी है। सो Dress Code की अगर हम इसमें से देखो, ये सारी इंस्ट्रक्शंस आपके एडमिट कार्ड के अंदर अवेलेबल है। सो हम मेन मेन डिस्कस कर लेते हैं, कुछ तो आपको ईजिली जो है सभी को पता ही होंगी, एग्ज़ाम आप देते रहते हैं। सो देखिए गाइज़, अपना जो टाइम है एडमिट कार्ड पर मेंशन किया गया है उससे पहले ज़रूर पहुंच जाएं, ओके, ताकि मतलब कि जो एग्ज़ाम सेंटर है वो आपको देखने में अपना रोल नंबर वगैरह मैच करना होता है, वहाँ लिस्ट में चेक करना होता है, उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम ना आए तो टाइम से पहले ही पहुँचें। सो, अगर हम Dress Code की अगर हम बात करें तो उसमें लाइट क्लॉथ्स आपको वियर करने हैं एंड हाफ स्लीव्स की जो है शर्ट कह सकते हैं आप, वो आपको वियर करनी होगी, फुल स्लीव्स की नहीं होनी चाहिए, ओके। एंड इसके अंदर साथ में ये भी मेंशन किया गया है कि उसमें बिग बटन्स, ब्रोच, ये सब फ्लावर वगैरह नहीं होने चाहिए। ट्राउज़र एंड सलवार के साथ जो है आपको हाफ स्लीव्स की लेडीज़ के लिए जो है ट्राउज़र एंड सलवार है। सो, इसमें हाफ स्लीव्स का वियर करना है, फुल स्लीव्स का वियर ना करें, अदरवाइज़ जो है वहीं पर वो स्लीव्स को कट कर देते हैं, राइट। एंड शूज़ जो है अलाउड नहीं है, आपको स्लीपर या सैंडल्स में ही जाना होगा। सो, ये सब पहले ज़रूर चेक करके जाएं ताकि बाद में प्रॉब्लम ना हो। तो आपके नोन में भी किसी का एग्ज़ाम है तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं covid 19 instructions की, तो देखिए सबसे पहले तो गेट पर ही जो है आपका टेम्परेचर मेज़र किया जाएगा। एंड अगर ये जो फॉर्म में आप फिल करते हैं, अगर आपको कुछ भी covid 19 से रिलेटेड सिम्टम्स हैं तो आपका एग्ज़ाम जो है एक अलग लैब के अंदर कंडक्ट कराया जाएगा सेपरेटली। ओके, एंड इसके अलावा जो है आपको अपनी वाटर बॉटल साथ लेकर के जानी है। वाटर बॉटल जो है ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। Hand gloves, face mask and bottle ये आपको अपने साथ लेकर जानी है। इसके अलावा आपको पता ही है कि अपना admit card and ID proof and photo ये भी आपको साथ लेके जानी है। ओके गाइज़, अगर कुछ और आपको डाउट आता है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में या फिर टेलीग्राम ग्रुप में पूछ सकते हैं। एंड सैनिटाइज़र, यस सैनिटाइज़र भी आपको साथ लेके जाना है। एंड फोटोग्राफ एंड साइन आपके वहीं उसी टाइम होंगे, उससे पहले मत कीजिएगा। ये जो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है इसको जो है फील करके साथ लेकर जाएं, पहले से इसको फील कर लेना। जो भी सिम्टम्स हैं आपके कफ से रिलेटेड कुछ सिम्टम्स हैं तो वो इसमें फिल करें। अपना candidate name, roll number, date of exam, exam centre and अपने साइन, इसको कंप्लीट फिल कर लीजिएगा। So all the best to all of you. Thank you so much. Bye bye.